Welcome to FRONTAGE International Education System, where satisfaction exceeds your expectation. अंग्रेजी शिक्षा के क्षेत्र में एक अनोखा पहल। आज का हमारा टॉपिक है PresentIndefiniteTense. तो आइए जानते हैं PresentIndefiniteTense के बारे में। पहचान, क्रिया प्लस तातेती प्लस है हो हूँ, ये सिक्स स्ट्रक्चर्स है। इसे आगे डिटेल्स में देखते हैं। तो चलिए देखते हैं आगे। Structure number one, subject plus V one या V five plus R W. V one या वी फाइव का नीचे नोट है, आप देख लें। ही सी इट किसी एक नाम सिंगुलर के साथ वी फाइव का use, I we you they plural के साथ वी वन का यूज। तो आइए एग्जाम्पल्स पे गौर करते हैं। वह विद्यालय जाता है, ही गोज टू स्कूल। मैं विद्यालय जाता हूँ, आई गो टू स्कूल। हम सुबह में टहलते हैं, we walk in the morning. वह मुझे पढ़ाता है, ही टीचेस मी। वे लोग अंग्रेजी सीखते हैं, दे लर्न इंग्लिश। पवन परीक्षा की तैयारी करता है, Pawan prepares for the examination. इस तरह के पॉजिटिव सेंटेंस को आप अपने अनुसार यूज करते रहें। तो चलिए देखते हैं स्ट्रक्चर नंबर टू को। Structure number two, subject plus do या does plus not plus V one plus R W. नीचे डू डज का नोट है, आप देख लें। एक ध्यान, एक बात ध्यान रखेंगे, डज के यूज के बाद वी फाइव का यूज नहीं होता है। आप इसे मिस्टेक ना करेंगे, इस तरह का मिस्टेक ना करें। डज के बाद वी फाइव का यूज ना करें। तो चलिए देखते हैं सेंटेंस पे, सेंटेंस को देखते हैं। वह विद्यालय नहीं जाता है, he does not go to school. मैं विद्यालय नहीं जाता हूँ, I do not go to school. हम सुबह में नहीं टहलते हैं, we do not walk in the morning. वह सुबह में नहीं पढ़ाता है, ही डज नॉट टीच मी। वे लोग अंग्रेजी नहीं सीखते हैं, they do not learn English. Pawan परीक्षा की तैयारी नहीं करता है, Pawan does not prepare for the examination. इस तरह के नेगेटिव सेंटेंस को आप अपने अनुसार यूज करते रहें, कॉन्फिडेंस को बिल्डअप करते रहें। तो चलिए देखते हैं स्ट्रक्चर नंबर थ्री को। स्ट्रक्चर नंबर थ्री, डू या does plus subject plus V one plus R W. ये इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, यानी हिंदी में क्या रहने पे do does subject, do does का पहले यूज, सब्जेक्ट से पहले डू डज का यूज। तो आइए सेंटेंस पे को देखते हैं। क्या वह विद्यालय जाता है? Does he go to a school. क्या मैं विद्यालय जाता हूँ? Do I go to a school. क्या हम सुबह में टहलते हैं? Do we walk in the morning. क्या वह मुझे पढ़ाता है? Does he teach me. क्या वे लोग अंग्रेजी सीखते हैं?
Do they learn English? क्या पवन परीक्षा की तैयारी करता है? Does Pawan prepare for the examination? इस तरह के इंट्रोगेटिव सेंटेंस को आप अपने अनुसार यूज करते रहें। तो चलिए देखते हैं स्ट्रक्चर नंबर फोर को। ये इंट्रोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस है, यानी क्या नहीं रहने पे डू डज सब्जेक्ट नॉट का यूज। जैसे क्या वह विद्यालय नहीं जाता है? Does he not go to school? क्या मैं विद्यालय नहीं जाता हूँ? Do I not go to school? क्या हम सुबह में नहीं टहलते हैं? Do we not walk in the morning? क्या वह मुझे नहीं पढ़ाता है? Does he not teach me? क्या वे लोग अंग्रेजी नहीं सीखते हैं? Do they not learn English? क्या पवन परीक्षा की तैयारी नहीं करता है? Does Pawan not prepare for the examination? इस तरह के इंट्रोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस को भी आप अपने अनुसार यूज करते रहें। तो चलिए देखते हैं स्ट्रक्चर नंबर फाइव को। स्ट्रक्चर नंबर फाइव आई डब्ल्यू का मतलब इंट्रोगेटिव वर्ड, यानी कब, क्यों, कैसे, कहाँ, किसी एक को रख करके सेंटेंस का यूज। जैसे वह क्यों विद्यालय जाता है? Why does he go to school? मैं कब विद्यालय जाता हूँ? When do I go to school? हम कैसे सुबह में टहलते हैं? How do we walk in the morning? वह मुझे कहाँ पढ़ाता है? Where does he teach me? वे लोग क्यों अंग्रेजी सीखते हैं? Why do they learn English? Pawan कैसे परीक्षा की तैयारी करता है? How does Pawan prepare for the examination? इस तरह के interrogative interrogative sentence with interrogative word को आप अपने अनुसार यूज करते रहें। तो चलिए देखते हैं स्ट्रक्चर नंबर सिक्स को। ये interrogative negative sentence with interrogative word है। जैसे वह क्यों विद्यालय नहीं जाता है? Why does he not go to school? मैं कब विद्यालय नहीं जाता हूँ? When do I not go to school? हम कैसे सुबह में नहीं टहलते हैं? How do we not walk in the morning? वह मुझे कहाँ नहीं पढ़ाता है? Where does he not teach me? वे लोग क्यों अंग्रेजी नहीं सीख-, सीखते हैं? Why do, why do they not learn English? Pawan कैसे परीक्षा की तैयारी नहीं करता? How does Pawan not prepare for the examination? तो इस तरह के interrogative negative sentence with interrogative word को भी आप अपने अनुसार यूज करते रहें। तो चलिए देखते हैं इससे, इससे जुड़े सम मोर एग्जाम्पल्स को। वह रोज यहाँ आता है और बिना कुछ कहे हुए वह चला जाता है। He comes here every day and he goes without saying anything. मैं अंग्रेजी नहीं बोलता हूँ क्योंकि सर मुझे अच्छे से नहीं पढ़ाते हैं। I don't speak English because sir does not teach me well. वह रोज अध्ययन करता है इसीलिए वह सभी जगह सफलता पाता है। He studies daily so he gets success everywhere. वह सभी से प्यार करता है इसीलिए उसे शांति मिलता है। He loves everyone so he gets peace. कोई डाउट हो तो कमेंट करें, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching, have a nice day.